ये क्लास हाओ और यू आई होप अप लोगा फिर अच्छी होंगे आज हम पढ़ेंगे आपके जर्नल नौल एबुक का चैटर नमबर एट इसका टाइटल है किंग्स और क्वीन्स यानिक इस चैटर में हम किंग्स और क्वीन्स के बारें पढ़ेंगे आई देखते हैं कि इंडर नहीं था तब वहाँ पे इंडिया में कौन रूल करता था किंग्स और क्वीन्स यूज दू क्लू करना है और उनके नाम को आइडेंटिफाई करना है फॉर्स्ट वान इस दगेंग हुगे वार आफ्टर दिवार अफ कलिंगा वो कौन से किंग थे जिन्नोंने कलिं गीनिगा कि वह ङजाएंगे वह वह लोग मारे यह दो कि जानगे किकिन युर्स अंदर डाया की भावना आई और उन्होंने वार को सबसे बड़े बेटे जिन्होंने उनके बाद गद्धी को समाला 23 साल की उमर में उनका नाम क्या था उनका नाम था हुमायू ठीक है है हुमायू एन ओके थर्ड वन देखते हैं ग्रेटेस्ट ऑफ मुगल इंपरर्वर्स वो इंट्रिडूस दीन इलाही रिलीजन ठीक है मुगल इंपररर के सबसे ग्रेट गां जिन्होंने दीन में यही रिलीजन में नहीं एक साथ के वहां पर इसकसन करते थे और इनको मुगल इंपररर का सबसे बड़ा खिंधे महान कि भी माना जाता है इनका नाम था अकबर ए K b a r पूरा नाम इनका था जलालुतिन मौहमदद अत्पर पुष्फ वर्श्ट आफ ग्रेट मुगल इंपरर अपने इंडिया के सबसे ग्रेट इंपर यानि फर्स्ट मुगल इंपरर थे हैं इनका क्या नाम था इनका नाम था बीए यू आर याने की बावर इंका पूरा नाम था तो कौन सी फर्स्ट विमें थी जो डेली की राजगती पर बैठी देली के थ्रोन पर बैठी वह थी रजिया आरे जट आई ए उनका पूरा नाम था रजिया सुल्तान आई होप आपको समझ में आ रहे होंगे चीज़ें कभी चोड़ा चोड़ा सा क्ल्यू दिया है आपको वह पढ़के आइडिन्टिफाइब करना है और इनके बारे में भी आप पढ़ेंगे आगी क्लासे में तो सिक्स्ट वन देखते हैं दा किंग हुआ है डिस कैपिटल एड का हर्षबरधन ये एक इंदीन इंपरर दे है जिन्नोंने नार्थ इंडिया पर रूल करहा में लेक्षिम लक्षमियले एक्स इम आई बी ए आई यहां बे दिया है लक्षमी बाई इनका रानी अवजासी के रियल निम था रानी अवजासी ने काफी ब्रेवरी से सामना गिया था ब्रिटीशर्स का उनके अगेंस तो उन्होंने लडाई करी और उन्होंने एक मिसाल कायम की कि विमें भी बहुत ही बैपिरिन वर्यर हो सकती है तो आई होब आपको यह चैप्टर समझ में आया होगा और अच्छा लगा होगा कोई भी डाउट हो कोई भी क्रेश्चन के अरिए अब जरूर कॉमेंट बाक्स में पूछ है थांक्यू सो मच साइनिंग आफ